हाई दोस्तों जैसे आप देख सकते हो अभी अभी यह पेपर हुआ है और मेरे पास में दो गांडिडेट्स हैं जिनका एक्जामिनेशन था तो ज़रा समझते हैं कि इनका पेपर कैसा हुआ है सुमिध से बात करेंगे सुमिध बताईएगा मैं पेपर जो था वो क्वांड का थोड़ा कैलकुलेटिव था अगर अगर हम पहले जितना भी कोशिस करो पहले की कोशिस करना हमें आरा सिंप्लिफिकेशन कोईटिक यह से कंप्लीट कर देना चाहिए क्योंकि जो के पेपर है सब्सक्राइब होने कारण तो हमें परतानी हुई और साथी साथ अर्थमेटिक जो था वो थोड़ा हल्का लिंदी पर रहा था और बाकी रिजनी की जो कोशन आई थी वो मैक्सीमम एजी ही थी बस एक को से लास्ट का था जो जनवरी बेस मंथ बेस को सिन था जिसमें हमारे की टागिक था कि रीज दिन को पूरा टैंक्ट करना था की वो मेरा स्टोंगपएंट है कौन्ट में होता है की थोड़ा केल्कुलेटिम हो जाता था सलेक करना परता है वैसट था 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 तर दो ज्देशन थाना यह रहा था तो पर दिस ओंधे मिलें था तो प्र रॉन करना एक चार्ट वाली दियाई थी एक आपको एजी क्या लगा रिजनिग या क्मार्ट गईजी था यह सब देख सकतों रिजनिंग यह कंपारिटीवली एजी ती और रिजनिंग पर भरोशा तोड़ा और जादा हो गया अच्छा इस एक्जाम में स्पीड का क्या महत्व था इस तो आपको क्या लगा स्पीड का क्या मेहत बता इस पीड का मेहत और सबसे पहले प्वेस्टेश नहीं करेंगे ना तो इसके का नहीं अटेम घर पड़ा जाता है और यही मेरे साथ वहाँ मैंने को सबसे जरूरी है स्पीड एक्यूरेसी एंड क्वेस्टन सेलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट था और देखो कैसी दूप है हमारे कैसी पसीने निकाल रहा है स्टूरेंट्स की तो हमारे से पुरी हालत है बट ओवर आल जो सबसे जादा हमारे लिए वह ता कि एक्जाम बच्चों का अच्छा ह मिल जाए एंड आए होब जो इतनी मेहनत करके आए उनका सेलेक्शन इस बार ही हो जाए ताकि नेक्स राइम वह इस समय बैंक में बैटे हो